Hello friends, very good morning. कैसे हैं आप सब? तो स्टार्ट करते हैं आज का यह नया सेशन। इस सेशन में हम LDCE APO 70% Quota का जो एग्ज़ाम WCR द्वारा कंडक्ट कराया गया है उसके हमने 25 क्वेश्चंस इनिशियल्स के पिछले वीडियोस में देख लिए थे। उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हम 26 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे इस पेपर को। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे, administrative tribunal act belong to which year. Basically यहाँ पे प्रशासनिक न्यायाधिकरण अधिनियम किस वर्ष से संबद्ध है? तो इसका आंसर है यहाँ पे 1985। Option number A is the right answer, that is 1985। Next है क्वेश्चन जो है वह आरटीआई एक्ट से रिलेटेड है और यहाँ पूछा जा रहा है RTI act extends to whole of the India except the state of. सूचना का अधिकार भारत के किस राज्य में लागू नहीं है? J and K, Tamil Nadu, Arunachal Pradesh and none of the above. ठीक है, तो सूचना का अधिकार बेसिकली इसका आंसर क्या होगा? नन ऑफ द एबव। सभी जगह लागू है। यहाँ पे जो भी ऑप्शन दिए हुए हैं उन सभी जगह पे जो है तो सूचना का अधिकार लागू है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number 28, chairman of national council in JCM. Who is the chairman of National Council in JCM? Very very important question number 28. So cabinet secretary, basically cabinet secretary जो है श्री राजीव गौबा, जो कि प्रेजेंट कैबिनेट सेक्रेटरी हैं और वही जो है तो चेयर करते हैं national council in JCM, joint consultative machinery. Okay, next है staff council functions in which organisation for maintaining industrial relations. So basically production unit में स्टाफ काउंसिल होता है। ठीक है, production units staff councils function करते हैं to maintain industrial relations. So उत्पादन इकाई जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस की बात करेंगे। For divyang children of railway employee is admissible to. So basically for divyang children के लिए जो होता है यहाँ पे जो भी सी ई ए है that is double the normal rate होता है। ठीक है, double the normal rate. So option number D is the right answer. Okay, next है क्वेश्चन नंबर 31 पे आएंगे। यहाँ पे मुख्य राजभाषा अधिकार ऑफ वेस्ट सेंट्रल रेलवे। ठीक है, हु इज द मुख्य राजभाषा अधिकारी?
तो वेस्ट सेंट्रल रेलवे का मुख्य राजभाषा अधिकारी कौन है अभी? तो बेसिकली श्री शोभन चौधरी, श्री शोभन चौधरी। तो आप अपने जोन का जहाँ का भी पेपर देने जा रहे हैं उनके राजभाषा अधिकारी और जितने भी मुख्य अधिकारी हैं, ऑफिसर्स हैं, तो उन सब का नाम डेजिग्नेशन के साथ याद रखिए। नेक्स्ट है, महिलाओं का कार्यस्थल में यौन उत्पीड़न रोकथाम पर के लिए रेलवे बोर्ड द्वारा जारी आरबीई संख्या कौन सी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये भी है, ठीक है। तो यहाँ पे RB number related to prevention of sexual harassment on work place, तो बेसिकली रेलवे बोर्ड द्वारा जो है आरबी नंबर 148 ऑब्लिक 1998 के तहत जो है prevention of sexual harassment on work place को जारी किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 33 पे आएँगे यहाँ पे, ex parte inquiry shall be conducted under which rule in discipline and appeal rule. Question number 33, तो रूल नंबर 9 क्लॉज 23 के तहत जो है यहाँ पे एक्स पार्टी इंक्वायरी कंडक्ट की जाती है। ओके, क्वेश्चन नंबर 34 पे आएँगे यहाँ पे, who is the competent authority for cut in pension under superannuation for railway official under D A R rules. तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है हमारे महामहिम president ji Shri Draupadi Murmu, Shrimati Draupadi Murmu at present. He is the competent, she is the competent authority for cut in pension after superannuation for railway official under DAR rules. Okay, next है क्वेश्चन नंबर 35 पे आते हैं यहाँ पे, I R T M T C का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है यहाँ पे, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो basically it is the Indian railway track machine training centre, Indian railway track machine training centre I R T M T C, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 36 पे आते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 36 में पूछा जा रहा है 1955 में गठित राजभाषा आयोग का नाम क्या था? तो 7 जून 1955 को जो है तो राजभाषा आयोग जो है बीजी खेर कमीशन जिसको बोलते हैं, तो खेर आयोग, ठीक है। He was the first CM of Bombay state. Okay, so Kher Aayog जो है इसका आंसर होगा 36 का ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं यहाँ पे, राजभाषा का वार्षिक कार्यक्रम कौन तैयार करता है? Which agency prepares annual programme every year for Rajbhasha implementation?
तो 37 option B is the right answer, that is गृह मंत्रालय, जो हमारा होम मिनिस्ट्री है वो तैयार करता है। नेक्स्ट है, किस राजभाषा क्षेत्र में पास पीटीओ को अंग्रेजी में बनाया जाता है? Pass PTO can be made in English in which Rajbhasha territory? Very very important. So जो गा क्षेत्र के स्टेट हैं हमारे और यूनियन टेरिटरीज हैं, उनमें जो है बेसिकली पास पीटीओ जो है इंग्लिश में बनाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? Who is the chairman of Kendriya Hindi Samiti? Question number 39। So हमारे महामहिम प्रधानमंत्री जी जो है तो केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष होते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 पे आते हैं, how many R R B cater to W C R? तो basically there are two R R Bs cater to W C R. Okay, so option number C is the right answer. Question number 40 का option number C is the right answer, that is 2। Next है यहाँ पे राजभाषा अधिनियम 1963 की धारा 3 क्लॉज 3 के अंदर निम्न में से कौन से कागजात आते हैं जो द्विभाषी होना आवश्यक है? So which documents are covered under rule 3 of 3 in official language act? So संविदा हो गया, करार हो गया, लाइसेंस हो गया, उपरोक्त सभी। सो ये सभी जो ऑप्शन है राइट आंसर है। सो उपरोक्त सभी। राजभाषा अधिनियम 1963 कब संशोधित, संशोधित किया गया? When was Rajbhasha act 1963 amended? तो basically it is amended in 1967। So घा ऑप्शन जो है तो राइट आंसर है इसका। राजभाषा नियम 1976 के अनुसार उड़ीसा किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो इसके अंतर्गत जो है उड़ीसा का क्षेत्र, खा क्षेत्र और गा क्षेत्र। तो गा क्षेत्र के अंतर्गत उड़ीसा आता है। बेसिकली उड़ीसा जो है गा क्षेत्र के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है, किस नियम में हिंदी में प्रवीणता की परिभाषा दी गई है? ठीक है, तो proficiency in Hindi has been defined under which rule? So basically नियम 9 जो है यहाँ पे, रूल 9, ठीक है, रूल 9 के तहत जो है यहाँ पे प्रोफिशिएंसी इन हिंदी को डिफाइन किया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार रिपीट हो चुका है। When was the Rajbhasha Adhiniyam passed? तो राजभाषा अधिनियम को कब पास किया गया? ठीक है, तो 10 मई 1963 की डेट याद रखिए आप सभी। इस दिन जो है तो राजभाषा अधिनियम, राजभाषा एक्ट को पास किया गया।
What is the leave reserve percentage of running staff? तो रनिंग स्टाफ के लिए जो एल आर है वह कितना रहता है? Fifteen to thirty. So option number A is the right answer. जो leave reserve percentage of running staff is fifteen to thirty. Okay, next question पे आते हैं, forty seven number question. Clerical staff in workshop is covered by the definition of workers under Factory Act. So जो क्लरिकल स्टाफ होता है यहाँ पे बेसिकली वर्कशॉप में फैक्ट्री एक्ट के तहत लिपिकीय स्टाफ वर्कर की परिभाषा में आता है। बिल्कुल बिल्कुल जी हाँ, बिल्कुल आता है। Option number A is the right answer. How many R R B cater to WCR? Same questions, option number C is the right answer, that is 2. Next है, what is the rate of fixed medical allowance? So fixed medical allowance का जो रेट है वह क्या है? तो basically it is a one thousand rupees. Option number C is the right answer. Next है यहाँ पे staff benefit fund scheme is functional on Indian Railways since. तो स्टाफ बेनिफिट फंड जो है यहाँ पे स्कीम, यह Indian railways में कब से फंक्शनल है? ठीक है, तो बेसिकली स्टाफ बेनिफिट फंड जो है वह 1931 से Indian railways में फंक्शनल है। ठीक है, since British time. Who is the nodal officer for preparation of works program and sending it to our railway board? Very very important question है। ठीक है, तो जितने भी वर्क्स प्रोग्राम है उनको प्रिपेयर करने का काम किसका है? पीसीई का है। ठीक है, तो प्रिंसिपल चीफ इंजीनियर। इसके अलावा पीसीएमई जो है तो जितने भी आरएसपी हो गया, रोलिंग स्टॉक प्रोग्राम हो गया, उनको प्रिपेयर करने का जो काम है वह पीसीएमई का है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 52 पे आते हैं। यहाँ पे पूछा जा रहा है sanctioning authority for processing out of turn works is. तो बेसिकली यहाँ पे जो आउट ऑफ टर्न कार्य स्वीकृति के लिए सक्षम प्राधिकारी हैं वह कौन है? तो आउट ऑफ टर्न कार्य के लिए सक्षम, सक्षम प्राधिकारी जो हैं तो वह हमारे जीएम साहब हैं, सो महाप्रबंधक। नेक्स्ट है PAC items are purchased on dash dash tender basis. PAC मद जो है निविदा द्वारा किस तरह की निविदा द्वारा खरीदी प्रक्रिया की जाती है? तो इसके लिए बेसिकली जो है PAC items proprietary article certificate single tender के लिए जो है तो परचेज करने पे होता है। I R I F M that is Indian Railway Institute for Financial Management is situated at that is Secunderabad. Okay, So option number D is the right answer. I R I F M जो है बेसिकली कहाँ पे है? सिकंदराबाद में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, adviser in railway board is redesignated as. Very very important question है यहाँ पे। तो बेसिकली पीईडी की जो पोस्ट है, principal executive director, PED principal executive director की पोस्ट जो एडवाइज़र इन रेलवे बोर्ड है उसको डेजिग्नेट करके पीईडी प्रिंसिपल एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बना दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है P H sixty five, very very important. P H sixty five का जो कॉन्सेप्ट आया है यहाँ पे, who is the plan coordinator for P H sixty five? तो P C P O, P C P O, ठीक है। P H sixty five for human resource development के लिए होता है यहाँ पे। तो एच आर डी के लिए जो बेसिकली यहाँ पे पी सी पी ओ, इसके कोऑर्डिनेटर जो है कौन है? पी सी पी ओ रहेंगे, principal chief personnel officer. Who is responsible for watching of canons of financial propriety as per para 116 of I R F C और फाइनेंस कोड? तो इसको जो देखने का काम करता है, करते हैं वह बेसिकली कौन करते हैं? Account officers, G M oblique D R M, audit officers और तो ऑडिट ऑफिसर्स जो होते हैं उसको देखने का काम करते हैं, ठीक है। So he is the responsible for watching of canons of financial propriety. Next है क्वेश्चन नंबर 58 पे आएंगे। A station balance sheet is a dash dash account of station master. तो बेसिकली स्टेशन बैलेंस शीट जो होता है वह personal account of station master होता है। और so option number B is the right answer, that is personal account of station master. Next है क्वेश्चन नंबर 59 पे आते हैं यहाँ पे। Staff quarters are covered in which plan head? Very very important. Staff quarter को है जो बेसिकली वह प्लान हेड 51 के तहत कवर किया गया है। So plan head P H 51 is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर 60 पे आएंगे। Railway official will not oppose government, this is provided in which conduct rule? तो हमारे रेलवे सर्विस कंडक्ट रूल हैं उसके रूल 9 के तहत यह बोला गया है कि railway officials will not oppose the government. Okay, next है क्वेश्चन नंबर 61 पे आते हैं यहाँ पे। Question number 61, I R I S E T, I R I S E T का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है यहाँ पे। So I R I S E T that is Indian Railway Institute of Signal Engineering and Telecommunication. Option number A is the right answer. और ये कहाँ है बेसिकली? ये सिकंदराबाद में है, ठीक है। So Indian Railway Institute of Signal Engineers Engineering and Telecommunication, I R I S E T का फुल फॉर्म है। तो इस तरह से टोटल 61 क्वेश्चंस को हमने इस, इस वीडियोस तक, इस पेपर के 61 क्वेश्चंस को कंप्लीट करा।
प्लीज़ वीडियो पे हमारे साथ बने रहिए और वीडियो को पूरा देखें, चैनल को प्यार दें। Thanks for watching this video, have a nice day.